आप सबको डॉक्टर रजनीरमण झा सह आचार्य संस्कृत विभाग राजकीय महारानी सुदर्शन कन्या महाविद्यालय बीकानेर का नमस्कार स्वीकार हो। हमने कालिदास रचित अभिज्ञानशाकुन्तलम् के सप्तम अंक में यहाँ तक पढ़ा था कि आ, आ, वो दोनों मातली और राजा दुष्यंत कश्यप के आश्रम में आते हैं। और पहले कश्यप का वर्णन करते हैं वो कि यह बड़े ठूंठ के समान जो दिख रहे हैं, जिनके गले में लताएँ फंस गई हैं, जिनके बालों में चिड़ियों ने घोंसला बना लिया है, ऐसे वो आ, आ, कश्यप जो है वो सामने खड़े हैं। अब ननु राजा का तो ननु विस्मयाद अवलोकयामि, बड़े विस्मय से इसको देख रहा हूँ। क्या? तो प्राणानाम अनिलेन वृत्ति रुचिता सत्कल्प वृक्षे वने तोये कांचन पद्म रेणु कपिशे धर्माभिषेक क्रिया ध्यानम रत्नशिलातलेषु विबुध स्त्री सन्निधौ संयमो यत्कांक्षति तपोभिरन्य मुनयः तस्मिन् तप तपस्यन्त्यमी। क्या कहा कि सत्कल्प वृक्षे वने उचिता वृत्ति प्राणानाम अनिलेन क्रियते। कल्प वृक्ष से युक्त जंगल में प्राणों के लिए अवश्य करणीय जीविका प्राणवायु से की जा रही है। यानी यह वन जो है यह कल्प वृक्ष से युक्त है। इसमें जीने के लिए जो चीज चाहिए वह प्राणवायु ही है। और कोई चीज़ प्राणों की रक्षा के लिए और कोई चीज़ की किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। प्राणवायु चाहिए, सांस लेना प्राणवायु चाहिए। और कांचन पद्म रेणु कपिशे तो ये धर्माभिषेक क्रिया। और कांचन रेणु, कांचन रेणु कहते हैं सोने के कमलों के पराग से पीले, ये लाल या सुनहरे वर्ण के जल में धर्म के लिए की गई स्नान विधि संपादित की जा रही है। ये जो आश्रम है इसमें प्राणवायु जो है, केवल प्राणवायु से ही सभी जीवित हैं, खाने पीने की उतनी ज़रूरत नहीं है। और नदी में, तालाब में सोने के रंग के कमल खिले हुए हैं और उनसे वो क्या हो रहा है, उनके जो पराग झरते हैं उनका सरोवरों में, उससे वो जल भी पीला हो गया है और उसमें ऋषि मुनि नहा रहे हैं।
और मणियों के शिलापट्टों पर ध्यान किया जा रहा है। और ध्यान करते हैं बैठकर तो वह जगह चाहिए कहाँ कहीं बैठने के लिए तो कहते हैं मणियों का, मणि से, कीमती रत्न जो है मणि से, मणि का शिलापट्ट है वो, यानी पत्थर जैसा शिलापट्ट बना के उस मणि पर बैठ के ध्यान किया जा रहा है। और देवांगनाओं के सामीप्य में इंद्रिय निग्रह किया जा रहा है। और देवांगनाएँ वहाँ आई हुई हैं, क्योंकि इतना सुंदर स्थान है तो देवांगनाएँ भी आई हुई हैं। दूसरे ऋषि की तपस्या भंग करने के लिए अप्सराएँ भी आती हैं। तो उनके निकट रहकर इंद्रियों का निग्रह किया जा रहा है, इंद्रियों को संयमित किया जा रहा है। और पृथ्वी के ऋषि जो तपस्या, कल्प वृक्ष स्वर्ण कमल आदि तपस्याओं से चाहते हैं, ये ऋषि उनके रहने पर भी तप करते हैं। पृथ्वी में जो ऋषि हैं पृथ्वी पर उनकी तपस्या का उद्देश्य कई बार यह होता है कि कल्प वृक्ष मिल जाए ताकि अपनी सारी इच्छाएँ पूरी हो जाएँ स्वर्ण कमल मिल जाए। तो ये जो इच्छाएँ इन इच्छाओं को लिए हुए पृथ्वी के ऋषि तपस्या करते हैं, यहाँ के ऋषि इनके होने पर भी तपस्या कर रहे हैं, यानी इनको यह नहीं चाहिए, इन चीज़ों को छोड़कर ही वो तपस्या कर रहे हैं। तो यही कहा, इसको एक बार फिर से देखते हैं। कहते हैं कि सत्कल्प वृक्षे वने उचिता वृत्ति प्राणानाम अनिलयन क्रियते। कि सत्कल्प वृक्ष, यहाँ पर कल्प वृक्ष हैं, लेकिन सत्कल्प वृक्ष अर्थात सत्कल्प वृक्ष, कल्प वृक्ष से युक्त जंगल। और इसमें यहाँ जो जीवन के लिए क्या किया जा रहा है, केवल सांस ली जा रही है, प्राणवायु लिया जा रहा है और इसी से जीवित हैं वे ऋषि। दूसरा कहते हैं कि कांचन पद्म रेणु कपिशे तो ये धर्माभिषेक क्रिया। स्वर्ण कमल के पराग गिर गए हैं जल में, इससे वो पानी जो है वो पीला हो गया है। और धर्माभिषेक क्रिया और उससे उसमें धर्म स्नान किया जा रहा है। धर्म करने वाले ऋषि मुनि जो है उसमें स्नान करते हैं। और रत्नशिला तलेषु ध्यानम, रत्नशिलाओं पर ध्यान किया जा रहा है। मणियों पर जो शिलापट्ट है, मणियों के शिलापट्ट हैं, उन पर ध्यान किया जा रहा है। और विबुध स्त्री विबुध स्त्री सन्निधौ, देवताओं की जो स्त्रियाँ हैं, अप्सराएँ आदि हैं, उनके सन्निधौ, उनके निकट रहते हुए भी समय तप किया जा रहा है, निग्रह इंद्रिय निग्रह किया जा रहा है।
और अन्य मुनि तपो भी यत कांक्षन्ति, दूसरे मुनि तपस्याओं के द्वारा जो चाहते हैं, अन्य मुनि तपो भी यत कांक्षन्ति तस्मिन् उनके सती अपि उनके रहते हुए भी अमी मुनयः तपस्यन्ति, ये मुनि तपस्या कर रहे हैं। जो पृथ्वी के मुनि हैं वे अपनी तपस्या द्वारा कल्प वृक्ष, स्वर्ण कमल आदि चाहते हैं, लेकिन यहाँ के मुनि इनके रहने पर भी आ, आ, इनके रहने पर भी स्वर्ण कल्प वृक्ष या स्वर्ण कमल रहने पर भी क्या कर रहे हैं, तपस्या कर रहे हैं। तो मातली मातली कहता है, जो सारथी है उसका रथ का, वह कहता है कि उत्सर्पिणी खलु महताम प्रार्थना, महान व्यक्तियों की इच्छा निश्चित ही ऊर्ध्वगामिनी होती है, ऊपर की ओर जाती है। महान व्यक्तियों की इच्छाएँ, यहाँ जो ऋषि मुनि हैं वे कल्प वृक्ष और स्वर्ण कमल नहीं चाहते, ये उससे आगे की चीज़ चाहते हैं। महान व्यक्तियों की इच्छाएँ ऊर्ध्वगामिनी होती है। उत्सर्पिणी खलु महताम प्रार्थना। परिक्रम में फिर वो परिक्रमा करते हैं और आकाश को देखते करते हैं। अये वृद्ध शाकल्य किम अनुतिष्ठति भगवान मारीचः। भगवान मारीच जो हैं, कश्यप कश्यप जो हैं वो वृद्ध शाकल्य, श्रीमान मरीचि पुत्र क्या कर रहे हैं? वृद्ध शाकल्य कोई व्यक्ति, कोई ऋषि होंगे, उनको मातली ने पूछा कि अरे वृद्ध शाकल्य यह बताओ कि मारीची, मारीच मुनि जो हैं, कश्यप ऋषि, वे किमनुतिष्ठति, इस समय क्या काम कर रहे हैं? किम ब्रवीषि दाक्षायण्या पतिव्रता धर्मम अधिकृत्य पृष्ठस्तस्य महर्षि पत्नी सहिताय कहे सहिताय कथयति थी। क्या कह रहे हो? दक्ष की पुत्री के धर्म के विषय में पूछने पर महर्षियों की पत्नी के साथ उनको बता रहे हैं। क्या कह रहे हो कि वे आ, कोई ऐसा प्रवचन दे रहे हैं। दक्ष की पुत्री यानी कि अदिति ने कश्यप को आ, कोई ऐसा प्रश्न पूछा है कि धर्म के विषय में, तो जिसका उत्तर वे दे रहे हैं और किनके साथ दे रहे हैं? अन्य ऋषियों की जो पत्नियां हैं उनके साथ अपनी पत्नी को भी धर्म के विषय में बता रहे हैं। राजा कर्णम दत्वा अये प्रतिपाल्यावसरः खलु प्रस्तावः। राजा कान लगाकर कहता है कि अये प्रतिपाल्यावसर, यह प्रसंग ऐसा है कि प्रतिपाल्यावसर कि हमें उचित अवसर की प्रतीक्षा करनी चाहिए, हमें प्रतीक्षा करनी चाहिए उचित अवसर की, न कि एकदम से चले जाना चाहिए।
मातली राजानम अवलोक्य, मातली राजा को देखता है, कहता अस्मिन् अशोक वृक्ष मूले तावद तावदास्ताम तावदास्ताम आयुष्मान यावत् त्वाम इंद्र गुरुवे निवेदितुम अंतरान्वेषी भवामी। आप इस अशोक वृक्ष के मूल में, जड़ में, आप जहाँ उसकी जड़ें हैं, ऊपर पत्ते हैं, तो अशोक वृक्ष के मूल में जड़ के पास आपको बैठना चाहिए। जब तक मैं आयुष्मान यत यावत् त्वाम इंद्र गुरुवे, जब तक मैं इंद्र के पिता इंद्र गुरुवे निवेदयितुम सूचित करने के लिए अंतरान्वेषी भवामी, अवसर की आ, का पता लगा लूँ। जब तक मैं अवसर का अन्वेषण कर लूँ कि कब अवसर मिलेगा, इंद्र के पिता कश्यप से, कश्यप को मिलने का कब अवसर मिलेगा, अंतरान्वेषी, जब मैं उस अवसर को पता कर लूँगा तब फिर मैं आ जाऊँगा आपके पास। तो तब तक आप यह प्रतीक्षा करिए, यहाँ पर आप तब तक प्रतीक्षा करिए। राजा यथा भवान मन्यते, जैसे आप, आपको ठीक लग रहा है, जैसी आपकी इच्छा, इति स्थिता, ऐसा कह के वो स्थिर खड़े हो जाते हैं। मातली आयुष्मान आयुष्मान साधयाम्यहम इति निष्क्राम, इति निष्क्रांत। मातली कहता है कि आप आयुष्मान, आप यहाँ रहें, मैं आगे जाता हूँ। इसके बाद चला जाता है। इति निष्क्रांतः। राजा निमित्तम सूचित्वा, राजा निमित्तम सूचित्वा, राजा कहता है कि राजा कहता है कि निमित्तम सूचित्वा मनोरथाय नाशंसे किम बाहो स्पंद से वृथा। राजा को कोई शुभ शकुन होता है और कहता है मनोरथाय नाशंसे, मनोरथ नाशंसे बाहो भुजा व्यर्थ क्यों पड़ती हो, क्योंकि पहले तिरस्कृत किया हुआ कल्याण कठिनाई से लौटता है। हे भुजा, मनोरथाय नाशन से, क्या कह रहा है, मनोरथाय न आसन से, मनोरथ हे भुजा मनोरथाय नाशन से किम बाहु स्पंद से वृथा, मनोरथ की को तो बताती नहीं हो, मनोरथाय न आसन से प्राप्ति न आसन से न संभावयामि, कोई नाशन से मनोरथ है, कोई ऐसा मनोरथ जो पूरा होगा ऐसा तो लगता नहीं है।
मनोरथानाशन से किम बाहु स्पंद से वृथा, क्यों है मेरी भुजाएँ व्यर्थ ही फड़क रही हो? पूर्वावधीरित श्रेयो दुखम ही परिवर्तते, कि क्योंकि पहले तिरस्कृत किया हुआ कल्याण कठिनाई से लौटता है। पूर्वावधीरित श्रेयो, पहले जो कल्याण शकुंतला रूपी कल्याण मेरे पास आया था उसकी, उसका मैंने तिरस्कार कर दिया, तो अब वो बड़े दुख से ही मेरे पास लौटेगा, बड़े दुख से मेरे पास लौटेगा, ये कह रहे हैं। मनोरथानाशन से आ, हे बाहु क्यों, हे भुजाएँ क्यों व्यर्थ फड़कती हो, आ, क्योंकि मन की कामना पूर्ण करने होने की आशा आशा नहीं है, मन की कामना पूर्ण होने की आशा नहीं है, हे भुजाएँ व्यर्थ क्यों फड़कती हो। पूर्वावधिरित श्रेयो, पहला जो, पहले जो कल्याण चल के आया था उसका तिरस्कार कर देने पर दुखम ही परिवर्तते, वह बड़े दुख से वापस आता है। नेपथ्य माँ खलु चावलम करे ही, माँ खलु चापलम कुरु, चंचलता मत दिखाओ। कथम गत एवात्मनः प्रकृतिम, अपने स्वभाव को पहुंच ही गया। कथम गत एव आत्म प्रकृति, अपने स्वभाव को पहुंच ही गया, चंचलता मत दिखाओ। वहां जब राजा कह रहा है कि हे मेरी भुजाएं क्यों व्यर्थ फड़क रही हो, मैं तो कोई अपना मनोरथ पूर्ण होता नहीं देख रहा हूँ, मनोरथाय नाशन से मनोरथ की आशा नहीं कर रहा हूँ। पहले जो कल्याण है, यानी शकुंतला मेरे पास आई थी, उसके गर्भ में बालक भी था, बच्चा था, तो आ, मैंने उसको तो निकाल दिया, अब वो चाह रहा हूँ कि वो लौट आए, तो इतनी आसानी से ऐसा होने वाला नहीं है। तो जैसे ही वो ये कहते हैं कि नेपथ्य से आवाज़ आती है, माँ खलु चापलम कुरु, चंचलता मत दिखाओ, कथम गत एवात्मनः प्रकृतिम, कैसे अपने स्वभाव को पहुंच ही गया। तो राजा कर्णम दत्वा अभूमि रियम अविनयस्य, यह भूमि तो उद्दंडता के लिए नहीं है, कौन खल्वेश निषिध्यते, तो फिर यह कौन है जिसका, जिसको मना किया जा रहा है। शब्दानुसारेण अवलोक्य सविस्मयम, और शब्द के अनुसार शब्द जिधर से आ रहा है उस उधर देखकर कहता है, अये कौन खल्वे मनुबध्यमान मानस तपस्विनी भ्याम बालसत्वो बालः, कि यह कौन बालक है जिसका बल बालकों जैसा नहीं है, अये कौन खल्वे बालकों जैसा नहीं, और इसके पीछे दो तापसियां लगी हैं। ये जो बालक है अयनो खल्वे मनुबध्यमानस तपस्वी नाम तपस्विना, तपस्विनीभ्याम बाल सत्व बाला। यह जो बालक है, इसका, इसकी शक्ति बालक जैसी नहीं है, इससे बहुत ज़्यादा है। और दो तपस्विनियाँ इसके पीछे पीछे आ रही हैं, ये बालक है कौन, ऐसा सोचता है वह। तो इस प्रकार से हमने आज थोड़ा और पारायण किया, शेष हम आगे पारायण करेंगे। धन्यवाद।